बैंगलोर इतना ज्यादा डेवलप एरिया हो गया, ये अचानक डेवलप हुआ। तो जब कोई शहर अचानक एक्सपेंस कर एक्सपेंडिचर एक्सपेंड हो जाता है तो इंफ्रास्ट्रक्चर कोलैप्स कर जाता है। कि ड्रोन में बैठ जाइए, उड़ा के लेके चल जाएगा। इसे तो बीच में बैटरिया खत्म हुआ, पहले ही बता देगा जा पाएंगे कि नहीं। और ड्रोन में एक कैपेसिटी होती है, अगर बैटरी खत्म होगा ना, ड्रोन जैमर आता है, करोड़ों की मशीन आती है, वो आर्मी यूज करती है, उसके ऊपर जैमर मार देगा ना तो ड्रोन को कमांड दे देगा रिटर्न टू बेस। अब वो ड्रोन कहाँ जाने लगेगा? वापस। अब उसके पीछे पीछे आर्मी जाएगी। और एक और समस्या है वहां पे, कर्नाटक की राजधानी बेंगलोर, इसरो का मुख्यालय बेंगलोर में है, IT IT capital of India Bangalore, Silicon Valley Bangalore. Bangalore इतना ज्यादा डेवलप एरिया हो गया, ये अचानक डेवलप हुआ। 1990 के बाद जितनी आईटी कंपनीज आई सब वो धड़ल्ले से कहां आ गई? बेंगलोर। तो जब कोई शहर अचानक एक्सपेंस कर एक्सपेंडिचर एक्सपेंड हो जाता है, बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, तो इंफ्रास्ट्रक्चर कोलैप्स कर जाता है। अभी कर्नाटक का जाम लगना इतनी बड़ी समस्या है बेंगलोर का, जिसका कोई हद नहीं। इतना बुरा जाम लगता है, परेशान परेशान हो जाइएगा आप। अब जैसे बेंगलोर है, आईटी सिटी है, तो जितने भी लोग आएंगे एयरपोर्ट के थ्रू ही आएंगे। आप अपने ऑफिस और एयरपोर्ट के बीच में दो घंटा जाम में फंसे रहेंगे। इतना भयानक जगह है बेंगलोर। अब वहां Air Taxi चालू हो गई है कि ड्रोन में बैठ जाइए, उड़ा के लेके चल जाएगा। इसे तो बीच में बैटरिया खत्म हुआ। लेकिन जो कोई भी चीज जब शुरू शुरू में रहती है तो थोड़ा सा डर रहता है, धीरे धीरे वो पहले ही बता देगा जा पाएंगे कि नहीं। और ड्रोन में एक कैपेसिटी होती है, अगर बैटरी खत्म होगा ना तो वापस अपने जगह पे आ जाएगा, उतना बैकअप से आगे वो जाएगा ही नहीं, वापस कहाँ आ जाएगा? अपने जगह पे। कोई भी जो ड्रोन लेते हैं ना, ऐसा नहीं कि आप उड़ाते जाइएगा उड़ते जाएगा, उसकी जहां तक वापस आने की क्षमता है ना, देख लेगा कि अब इतना बैटरी है तो आपको वार्निंग देगा, वार्निंग देगा, नहीं सुनिएगा तो, तो वहां से रिकॉल आ जाएगा वापस, समझे? तो ड्रोन बहुत अच्छा भी चीज है, कई गड़बड़ चीज है। एक ड्रोन जैमर आता है, उसको उसके ऊपर ना करोड़ों की मशीन आती है, वो आर्मी यूज करती है, उसके ऊपर जैमर मार देगा ना तो ड्रोन को कमांड दे देगा रिटर्न टू बेस। अब वो ड्रोन कहाँ जाने लगेगा? वापस। अब उसके पीछे पीछे आर्मी जाएगी, तो थोड़ा वापस जो वापस जो जहां से उड़ा होगा ना वहीं जाएगा, अब पकड़ा देगा जहां से आया है सबको। तो खतरनाक चीज है। हालांकि जो बियाहवा वाला ड्रोन है उसमें क्या है, इतनी चुकी है, यहाँ फोटो वोटो खींचते रहता है यहाँ पे सबको। भाई ड्रोन भी सबको पता होता है कि भाई, लेकिन हम लोग ड्रोन टेक्नोलॉजी में भी बहुत पीछे हैं। अब बेंगलोर हालांकि आगे है आईटी सेक्टर में, लेकिन ड्रोन टेक्नोलॉजी में बेंगलोर भी पीछे है। और यहाँ बहुत सारी आईटी इंडस्ट्रीज है, रेंट यहाँ इतना महंगा है जिसका कोई हद नहीं, बहुत महंगा रेंट है। सिंगल रूम लीजिएगा तो पच्चीस तीस हजार का पड़ेगा, सिंगल रूम घुसते खत्म हो जाएगा। हाँ।
<laughs> बहुत महँगा है जी यहाँ पे। और एक और समस्या है वहाँ पे, जल्दी बैचलर को वहाँ रूमे नहीं देता है सब। अब बैचलर जो नौकरी करने गया है, कहा है कि भाई हम नौकरी खोजने जाए कि एगो पत्नी साथे लेके घूमे हैं, जल्दी नहीं देता है वहाँ पे, बहुत बहुत परेशान रहता है वहाँ पे। तो कई जगह होता है ऐसा। अब बैचलर सब बदमाशियों बड़ी करता है सब लोग, इसलिए लोग परेशान रहते हैं। तो ये तो हो गया बेंगलोर, आईटी सिटी हो गया, सिलिकॉन वैली हो गया बेंगलोर। और क्योंकि सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री यहाँ बहुत ज़्यादा है तो सॉफ्टवेयर का जरूरत, जैसे आप लोग देखते होंगे गूगल है, व्हाट्सअप है, ये तो बड़े बड़े सॉफ्टवेयर हो गए, छोटे छोटे गेमिंग सॉफ्टवेयर हो गए। हर हॉस्पिटल का अपना एक सॉफ्टवेयर होता है, हर बड़े होटल का अपना एक सॉफ्टवेयर होता है। जैसे हॉस्पिटल है उसका सॉफ्टवेयर चाहिए ना कि फार्मिंग फार्मा, उसके जो फार्मा है वहाँ कितनी दवाइयाँ हैं, आज कितनी दवाइयाँ बिक गई, कौन सा बेड खाली है, क्या नहीं है, महीने में पूरा उसका लिस्ट बनेगा कि कितना किलो एंटीबायोटिक चला, पूरी लिस्ट बनेगी ना कि महीने में कौन सी दवा ज़्यादा गई है, कौन सी दवा कम गई है, अगर कोई दवा ज़्यादा जा रही है तो भाई क्या रीजन है। तो इस बीमारी पे रिसर्च करो कि बिना दवा से ही इसे नेचुरली कैसे कंट्रोल किया जा सकता है। तो आप अगर सॉफ्टवेयर का यूज नहीं करेंगे ना तो नॉर्मल आप रहेंगे, कोई बहुत ज़्यादा एडवांस नहीं कर पाएंगे यहाँ पे। समझ में आ गया कि नहीं आ गया यहाँ पे? तो सॉफ्टवेयर रहेगा तो सारा चीज़ देगा। जैसे किसी का ऑपरेशन हुआ तो सॉफ्टवेयर में सारा चीज़ डल जाएगा कि मरीज ये था, इतना एज था यहाँ पर, और उसको कौन कौन सी दवाइयाँ दी गई। तो इससे एक एक अनुभव हो जाएगा कि कौन कौन सा प्रॉब्लम हुआ, उसे दर्द ज़्यादा हुआ या सूखने की दवा दी गई थी। तो सॉफ्टवेयर का मतलब ऐसा नहीं है कि केवल एक ही काम में आता है, हर अलग अलग जगह पे उसका सॉफ्टवेयर की जरूरत पड़ती है। अपना अपना अलग, जैसे बीपीएससी भी ने कहाँ से सॉफ्टवेयर बनवाया था अपना, फॉर्म भरने वाला सर्वर उड़ गया, सस्ता कहीं से बनवा लिया होगा ये बेगूसराय वगैरह से। इसको बेंगलोर और बेगूसराय में कंफ्यूजन हो गया होगा, कहा होगा कि बेगूसराय में बनाओ। आगे बढ़े।